हाई फ्रेंट्स कैसे हो आप लोग मैं चैनल में आप सभी का स्वागत है तो आज हम बनाने चाह रहे हैं कबाब कबाब मैंने बनाया हुआ था तो इसको चलिए इसकी रेस्पी बना लेते हैं सबजी अब लिए प्याज जिसको इस तरह लंबे लंबे काट लिया एक दब पतले पतले और मिर्ची यहां पे टमाटर और यह है चाद मसाला काली मिर्च और यह धनिया पावडर यह थोड़ी सी मलाई तो चलिए बनाना श्टार्ट करते हैं तो यहां पे बैने कराई रखाता है खराँ कराई तो यहां पर दाल लें एकटी स्पीन घी आप चादो को पक्सब राज़े तेहरा है राई में बना सकते हैं आपके बुश्ची लिए बड़ा खीम हे बना रहें लिए गी तोड़ा इच्छी से कर्म कर लेंगे यहां पर हो चुका है घी गरम और हम इसमें डालते लिए हैं यह मिर्ची और मिर्ची के साथ साथ हम प्याद भी डाल देंगे प्याद को बहुत लाल नहीं करना है सिर्फ हम प्राभू करना है करके प्याद को बहुत है इसको जादा दाल करना है करता प्राउं नहीं आपने में प्राव करना है उसके डाल ले टमाटर अक्षेशान अब लेके तमाटर है अच्छे से जल रहा है और मैंने डाला इसमें खलका का लालुट यह लालुट को टीकी वाली है पस्कारी डाल अच्छी नहीं है तब को हम पांच मिनार के लिए पोड़ देंगे मैंने अच्छी मिक्स कर दिया है और अब यही मलाई है इसमें डाल देंगे इसमें डाल दिया है अब यही मलाई आप लूपा कर दिया और इसमें डाल देंगे इसको पांच मिनट के लिए कैस बढ़के इसको पकाना है तो मैंने कटॉली दो के इसमें तोड़ा सा डाल दिया है और इसके वाप हम कैस को प्रेज करके पकाना है अब कर्वन करें तो मसालव डालेना वरना मसालव डालने कि इसमें जल्वर नहीं है तो इसको हम इच्छी से पता लेते हैं अब आधे की पकना इसकाट हो गया है तो अब इसमें हम यह डाल दे रहे हैं कबाब तो अब इसमें हम यह डाल दे रहे हैं कबाब अब कवाब के अंदर मसाला कवाब के अंदर पेट इसमें अच्छा है अब इसमें बहुत ही कैश्णी लगता है मैंने एक डूबर बनाया फिप्रा में सुचा कि आपके भी शांत इसमें इसमें अब डाल दे रहे हैं अब अब आपके अब कर देते हैं तो यह देखिए अब आपको अच्छी लोगी तो लाइक क्यों सब्सक्राइब कर देना नेक्स वीडियो में तब तक के लिए बाए आपके लाए